जय हिंद साथियों, आपके YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए बहुत ही बढ़िया स्पेशल GK में लाया हूं। आपके सामने रहा पहला क्वेश्चन। समय कम है अपने पास, कम समय में हम बहुत अच्छे तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन, जनवरी 2023 तक यहाँ पर प्राप्त जानकारी के अनुसार जानकारी के अनुसार किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक संख्या में बड़े बांध थे? तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र, आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। निम्न में से किस स्थल पर भगवान बुद्ध ने चार महान सत्य पर अपना प्रथम उपदेश दिया था? तो अपना जो प्रथम उपदेश दिया था दोस्तों, तो ऑप्शन ए सारनाथ हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के सारनाथ में चार महान सत्य पर अपना पहला उपदेश दिया था। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सारनाथ। अगला, समाज के साथ सीमित उत्पादक संसाधनों के कारण अपेक्षाकृत दुर्लभ वस्तुओं के बीच चयन की समस्या को डैश की मदद से चित्रित किया जा सकता है। तो इसका दोस्तों सही उत्तर जो होगा उत्पादन संभावना चक्र। तो ऑप्शन सी उत्पादन संभावना चक्र बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सी राजगोपालाचारी ने निम्न में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? तो सी राजगोपालाचारी जो हैं वो तमिलनाडु राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। तो आपको पता होना चाहिए कि नमक सत्याग्रह कब शुरू हुआ था, तो आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए नमक सत्याग्रह की शुरुआत कब हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश में ग्लाइकोजन पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट कण, सल्फर कण और गैस रिक्तिकाएं शामिल होती हैं। तो दोस्तों किसमें होती हैं? कोशिका द्रव। तो यहाँ पर आपको कोशिका द्रव सही उत्तर लगाना है, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका कोशिका द्रव आंसर। अगले क्वेश्चन चलेंगे। दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासिका कौन थी? तो दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासिका जो थी रजिया सुल्तान थी। तो रजिया सुल्तान आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। रजिया सुल्तान जो है इल्तुतमिश की पुत्री थी। तो इल्तुतमिश आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, किसकी पुत्री थी तब। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका जो है, पदावली कीर्तन मध्यकालीन पश्चिम बंगाल पंद्रह से सत्रहवीं शताब्दी में किसकी प्रशंसा में रचित गीतों को संदर्भित करता है? तो ऑप्शन आपका बी विष्णु बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो विष्णु की प्रशंसा में रचित गीतों को संदर्भित करता है पद्मावली कीर्तन। तो ठीक है दोस्तों, तो मध्यकालीन जो पश्चिम बंगाल के समय आप देखेंगे तो यहाँ पर विष्णु भगवान की बात की जा रही है। तो हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन डैश साम्राज्य में था। तो यहाँ पर कंटक शोधन नामक न्यायालय की प्रचलन की बात कर रहा है, तो मौर्य आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला, निम्न में से किस राज्य में राज्यपाल को कानून और व्यवस्था तथा उससे संबंधित उसके कार्यों के निर्वहन के संबंध में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एच, तो आपसे दोस्तों पूछा है तीन सौ इकहत्तर एच के तहत विशेष जिम्मेदारी दी गई है, तो अरुणाचल प्रदेश आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के चलते हैं, निम्न में से कौन इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के संस्थापक और पहले अध्यक्ष और कमिश्नर थे? तो आपका सही जो उत्तर होगा Lalit Modi is the right answer, option A Lalit Modi. Next question की ओर चलेंगे। आईडीबीआई मतलब इसका फुल फॉर्म जो होगा भारतीय औद्योगिक विकास बैंक का मुख्यालय निम्न में से किस राज्य में है? तो आईडीबीआई का जो मुख्यालय है वो महाराष्ट्र में है, आपको ध्यान रखना है महाराष्ट्र के मुंबई में, तो मुंबई आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। इसके आगे योजना आयोग एवं भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष कौन हैं? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो कौन हो जाएगा? प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, प्रधानमंत्री। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आपको ध्यान रखना है। तो पक्षियों के वैज्ञानिक के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी आपका बिल्कुल ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी गुजरात राज्य में अरब सागर की कैम्बे की खाड़ी, कैम्बे की खाड़ी को क्या बोलते हैं दोस्तों? तो ध्यान रखना, घुमा के यहाँ पर पूछा है आपसे, तो कैम्बे की खाड़ी का मतलब है खम्बात की खाड़ी, तो खम्बात की खाड़ी में जाके गिरती है। तो दोस्तों ताप्ती नदी जाके कहाँ पर गिरती है? गुजरात के अरब सागर के खम्बात की खाड़ी में। इसके अलावा और बता देता हूँ दोस्तों, आपको ध्यान रखना है, इसके अलावा दोस्तों मध्य प्रदेश की यहाँ पर आपको पता है अच्छे से नर्मदा नदी, साथ ही साथ आपको अच्छे से पता है माही नदी, माही नदी भी जाके गिर जाती है, और साबरमती नदी भी अरब सागर में जाके गिरती है। जो आपको तीनों और अच्छे से याद रखना है। ओके फ्रेंड्स, अब आगे की ओर चलते हैं। सबसे लंबे पंख फैलाव वाला विशालतम समुद्री पक्षी निम्न में से कौन सा है? तो सबसे विशालतम समुद्री पक्षी कौन सा है? जो सबसे लंबे पंख फैलाव वाला है वो है वंडरिंग अल्बाट्रॉस। तो ऑप्शन आपका सी वंडरिंग अल्बाट्रॉस आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला question, what is the boiling point, मतलब ऐसा कौन सा क्वथनांक है स्टैंडर्ड एटमॉस्फेयर प्रेशर। आपको मैं सीधा सा सिंपल हिंदी भाषा में बता देता हूं कि आपसे पानी का, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट ऐसा पूछ रहा है जो सी लेवल पर, मतलब समुद्री स्तर पर तो 45 डिग्री हो, लेकिन अपने एटमॉस्फेयर के हिसाब से कितना होना चाहिए बॉइलिंग पॉइंट, तो वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस। आपको पता है पानी जो उबलता है वो कितने डिग्री पे उबलता है? 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलने लगता है। तो आपको I hope clear हो गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। In which of the following States in the eco retreat festival held every year. आपसे कह रहा है इको रिट्रीट जो उत्सव है वो कौन सा राज्य प्रत्येक वर्ष मनाता है? तो इको रिट्रीट जो त्यौहार है वो कौन मनाता है? उड़ीसा राज्य मनाता है। तो ऑप्शन आपका सी उड़ीसा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उड़ीसा जो है प्रत्येक वर्ष इको रिट्रीट फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता है। नेक्स्ट, निम्न में से किस खनिज में आतिशबाजी में हरा रंग उत्पन्न होता है? तो दोस्तों जो हरा रंग जब पटाखे चलाते हैं ना उसमें हमें ग्रीन ग्रीन दिखता है, हरा हरा, तो वो किसके कारण दिखता है? वो बेरियम के कारण दिखता है। तो ऑप्शन आपका बी बेरियम बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन, एक फ्यूज निम्न में से किसकी विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है? तो आपको पता होना चाहिए ओवरलोडिंग। जो घर में ओवरलोडिंग या फिर ज़्यादा लाइट आ जाती है, मतलब अधिभारण जब हो जाता है तो उस समय क्या करता है फ्यूज विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है। तो ऑप्शन बी अधिभार ओवरलोडिंग सही उत्तर हो जाएगा। अगला, निम्न में से कौन सा अर्थशास्त्र की दृष्टि से ह्यूमन वांट्स, मानव चाहे ह्यूमन वांट्स की विशेषता है? तो अर्थशास्त्र की दृष्टिकोण से ह्यूमन वांट्स की विशेषता है वो है वांट्स, मतलब चाहे तृत्व होते हैं, मतलब चाहे जो है तृत्व होते हैं। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। काठियावाड़ प्रायद्वीप किस भारतीय राज्य में है दोस्तों? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। काठियावाड़ प्रायद्वीप जिसे सौराष्ट्र प्रायद्वीप भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको ये क्लियर हो गया होगा सौराष्ट्र प्रायद्वीप कहाँ पर है, तो गुजरात, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। अगला, भारत की राजधानी दिल्ली निम्न में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा करती है? तो दिल्ली जो भारत की राजधानी है ना दोस्तों, वो हरियाणा राज्य के साथ सीमा करती है। तो दोस्तों दिल्ली दिल वालों की आपने सुना ही होगा, तो मुझे भी लगता है कि आप भी दिल वाले हैं, ठीक है। तो आप हमारा थोड़ा सपोर्ट करेंगे, आप हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है दोस्तों। आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत काम आएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। कोलेजन एक प्रकार का क्या है? तो कोलेजन जो है वो एक प्रकार का क्या है दोस्तों? ऑप्शन सी प्रोटीन है। तो प्रोटीन आपका बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना है, प्रोटीन, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रोटीन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कोलेजन क्या है? एक प्रकार का protein, option C will be right answer. निम्न में से कौन हाउस ऑफ कॉमन्स में सीट जीतने वाले पहले भारतीय थे? तो हाउस ऑफ कॉमन्स में सीट जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो the grand old man Dadabhai Naoroji, option D आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इजी क्वेश्चन था, आपने इजीली आराम से कर भी लिया होगा। सर विलियम जोन्स ने निम्न में से किस वर्ष में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो आपको ये अच्छे से याद रखना है कि किस तरह से क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जाता है, वो आप ध्यान दें। तो दोस्तों आपसे परीक्षा में किस तरह से क्वेश्चन पूछता है सुनिए। आपसे कहेगा कि एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो आपसे प्रश्न पूछेगा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कहाँ पर की गई थी, तो आपका आंसर क्या होगा? कलकत्ता। आपसे कहेगा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, तो ये मैं सारे क्वेश्चन आपसे पूछे हुए बता रहा हूँ, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो सर विलियम जोन्स ने कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। अब यहाँ पर प्रश्न पूछा गया कब की थी, तो ऑप्शन आपका सी सत्रह सौ चौरासी बिल्कुल आपका सही उत्तर हो जाएगा, 1784 आपका सही उत्तर होगा। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अच्छा, एक क्वेश्चन और यहाँ से, कलकत्ता से नई दिल्ली राजधानी कब परिवर्तित हुई थी? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं 1911 में, ठीक है। अगर आपसे कहा जाए नई दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा कब प्राप्त हुआ था, तो नई दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा जो प्राप्त हुआ था 1912 में हुआ था। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर राष्ट्रीय गान पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में कहाँ पर गाया गया था पहली बार राष्ट्रीय गान, तो ध्यान रखना कलकत्ता में गाया, गाया गया था 1911 में। 1911 में ही पहली बार राष्ट्रीय गान कलकत्ता में गाया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के अधिवेशन में। तो आपको ये भी बात अच्छे से याद रखनी है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम चलेंगे आगे की ओर। फरवरी 2021 तक, मतलब दोस्तों फरवरी 21 नहीं, यहाँ पर कितना होना चाहिए 23। फरवरी 2023 तक पुरुष क्रिकेट में टेस्ट मैच में गैर विकेट कीपर के तौर पर अधिकतम कैच लपकने वाले कौन से भारतीय हैं? तो आपको जो ध्यान रखना है, भारतीय की बात की गई है तो गैर विकेट कीपर के रूप में कौन है? राहुल द्रविड़। जी आपसे पूछते ही रहेगा, चाहे आपसे दो साल बाद, तीन साल बाद, पाँच साल बाद, ये क्वेश्चन आपका यही आएगा सेम टू सेम। ओके, अगर यहाँ से क्वेश्चन बना तो बहुत ही ईजी है, ध्यान रखना। यहाँ पर राहुल द्रविड़ जो हैं बल्लेबाज थे। राहुल द्रविड़ को ही भारत की दीवार कहा जाता है। भारत की दीवार किसे कहा जाता है? राहुल द्रविड़ को कहा जाता है। मास्टर ब्लास्टर किसे कहा जाता है? तो सचिन तेंदुलकर को। भारत की रन मशीन किसे कहा जाता है? तो भारत की रन मशीन किसे कहते हैं दोस्तों? विराट कोहली को। ये आपने बड़े बड़े नाम सुने ही होंगे। एक और जो कि बहुत ज़्यादा परीक्षा में आता है आजकल, चाइना मैन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो चाइना मैन जो शब्द है दोस्तों आपको ध्यान रखना है, चाइना मैन जो शब्द है वो किस खेल से संबंधित है? तो चाइना मैन जो शब्द है वो क्रिकेट से ही संबंधित, ध्यान रखना। तो चाइना मैन शब्द क्रिकेट से। भारत में चाइना मैन खिलाड़ी के नाम से कौन जाना जाता है? तो कुलदीप यादव, आप अच्छे से जानते हैं, कुलदीप यादव को चाइना मैन के नाम से जाना जाता है, जो कि एक बॉलर हैं, भारत में स्पिनर हैं, ठीक है, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, जो आपको अच्छे से याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन संथाल विद्रोह के एक नेता थे? ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर क्वेश्चन इजी पूछा गया है, संथाल विद्रोह। आपको मैं बता दूं संथाल जो विद्रोह है वो कहाँ पर हुआ था, तो आप ध्यान रखना झारखंड के आसपास वाले एरिया में। कहाँ पर दोस्तों? झारखंड के आसपास वाले एरिया में संथाल विद्रोह हुआ था, तो उसका नेता पूछा गया है। तो सिद्धू मांझी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। Sidhu Manjhi will be right answer. Sidhu Manjhi जो थे वो संथाल विद्रोह के कौन थे? एक नेता थे। ठीक है दोस्तों, ये आपको अच्छे से याद रखना है।
ओके, तो आपको एक चीज़ और बता देता हूँ यहाँ से, स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर हर वर्ष 12 जनवरी को क्या मनाया जाता है? 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, संविधान के पितामह किसे कहा जाता है? संविधान के पितामह बी आर अंबेडकर को कहा जाता है। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। ठीक है, ग्वालियर के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा सूरसेन ने करवाया था। तो यहाँ पर जो आपका डी ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, अगर मैं जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग। ओके दोस्तों, तो इजी थे क्वेश्चन के आंसर देना, तो मैंने आपको बताया। ठीक है, अगला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। भारतीय संविधान के निम्न में से किस संशोधन अधिनियम द्वारा गोवा को राज्य का दर्जा दिया गया था? तो गोवा को राज्य को दर्जा कब दिया गया था, जो आप कमेंट बॉक्स में छापेंगे। और यहाँ पर संविधान संशोधन आपसे पूछा जा रहा है, तो संविधान संशोधन कौन सा हो जाएगा आपका? तो संविधान संशोधन यहाँ पर आपका हो जाएगा छप्पनवा संविधान संशोधन अधिनियम, ऑप्शन सी आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, जब गोवा को दर्जा दिया गया और साथ ही साथ यहाँ पर क्या हुआ, दमन और दीव को मिला दिया गया और एक नया केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। ठीक है, तो इजी आपको आराम से ये सारी बात समझ में आ गई है। अब हम आज के अंतिम प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। सोन भंडार गुफाएं निम्न में से किस राज्य में पाई जाती हैं? तो सोन भंडार की जो गुफाएं हैं वो दोस्तों कहाँ पर पाई जाती हैं? वो बिहार में पाई जाती हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर अगर विकल्प होता कर्नाटक, तो बहुत से बच्चे गलत करके आ जाते, क्योंकि सोने का जो भंडारण है वो आप देखेंगे कि कर्नाटक में, लेकिन नहीं, सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए कि को मतलब आपसे पूछा जाए कि सोने की खदान कहाँ पर है या सबसे ज़्यादा यहाँ पर कहाँ पर फील्ड है सोने की, तो आप लगाते Kolar gold field, KGF. KGF का आपने नाम भी सुना होगा। कोलार गोल्ड फील्ड कहाँ पर है? कर्नाटक में। अगर आपसे यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ध्यान रखना, सोने की भंडार की गुफाएं कहाँ पर हैं, तो गुफाएं जो है ना वो बिहार आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछा जाए कि सोने की यहाँ पर फील्ड, सोने का क्षेत्र कहाँ पर है, तो कोलार गोल्ड फील्ड है दोस्तों कर्नाटक, तो ध्यान रखना सबसे ज़्यादा यहीं से खदान खोदी जाती है। तो I hope आपको सारे क्वेश्चन आसानी से समझ में आ गए होंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछ ले कि असम, असम राज्य में क्या चीज़ फेमस है, तो आपको ध्यान रखना है एक सींग वाला गेंडा। ठीक है, राइनो जिसे बोला जाता है इंग्लिश में, एक सींग वाला गेंडा जिसे राइनो बोलते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में राइनो जो है पूरे विश्व प्रसिद्ध हैं, आपको ध्यान रखना है। उड़ीसा के बारे में, उड़ीसा के बारे में ध्यान रखना है आपको। उड़ीसा में दुनिया का सबसे लंबा क्या बना हुआ है, बांध बना हुआ है, जिसका नाम है हीराकुंड बांध। कहाँ पर बना हुआ है? उड़ीसा में। तो आपको ध्यान रखना है हीराकुंड बांध जो है उड़ीसा में बना है। कौन सी नदी पर बना हुआ है? महानदी पर। कितना लंबा है? पच्चीस दशमलव आठ किलोमीटर लंबा है, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। इसकी आधारशिला कब रखी गई थी? इसकी आधारशिला प्रथम पंचवर्षीय योजना से पहले रखी गई थी, मतलब आज़ादी के समय रखी गई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में। उन्नीस सौ सैंतालीस में हीराकुंड बांध बनने की यहाँ पर आधारशिला रखी गई थी और दस साल में ये बनके तैयार हो गया था। क्लियर दोस्तों, I hope आपको जो मैंने पढ़ाया आपको सबको समझ में आया होगा, आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching, wish you all the best everybody.